नमस्कार स्वागत है आपका हमारे न्यूस चानल वॉइस ओफ इंडिया में मैं साक्षी जोशी खबर पंजाब से तपा मंडी की बाजिगर बस्ती में हाई वोल्टेज तारों का करंट लगने के कारण एक नौजवान की मौत हो गई बस्ती निवासियों का कहना है कि मृतक सतनान सिंग छट पर कारे कर रहा था तो घरों की छटों से चार फुट की दूरी पर गुज़र रही हाई वोल्टेज तारों की चपेट में आ गया जिसके कारण मौत हो गई इलाकी के लोगों का कहना है इससे पहले भी कई लोगों की मौत हुई है मगर पावर कौम का इस और कोई ध्यान नहीं है नेता चुनाव के समय वादा कर जाते हैं मगर चुनाव के बाद कोई नहीं आता वही पावर कौम के SDO नवनीज जिंदल का कहना है हमने गाउंवालों को एस्टिमेट दे रखा है जो जमा करा दे तो तारे शिफ्ट हो जाएंगी आई ये सुनते हैं पावर कौम हो या पंजाब सका इनको कोई फर्क नहीं पड़ता किसी के मरने का फर्क आज उस बाब को पड़ा है जिसका जवान बेटा मर गया है जो उसका एक सहारा था आज इनसान की कीमत कितनी सस्ती हो गई है इसका अंदाजा आप खुद ही लगा सकते हैं तरन तारन से नरेश गर के रिपोर्ट आप देखते रहीं वोईस ओफ इंडिया